केवल दो मिनट में इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। जैसे ही गूगल पे में Bank account को लिंक करने जाते हो तो यहाँ पर लिख कर चलाता है could not register bank account could not be added please done switch from the app while registration is happening, ये प्रॉब्लम लिख करके चलाता है।
मात्र दो मिनट में आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। Google pay में जैसे ही हम लोग Bank account को लिंक करते हैं तो यहाँ पर could not register bank account could not be added या ये लिख करके।
बेसिकली ये प्रॉब्लम क्यों लिख करके चलाता है इसके बारे में भी बात करेंगे। साथ में इसका देखिए दो मेजर Solution है जिसकी वजह से आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। तो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और शानदार वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए बेसिकली ये जो आप लोगों को प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है bank account could not be added का, तो ये प्रॉब्लम देखिए could not register के अंदर में आता है, यानी कि आपका कंप्लीटली जो रजिस्ट्रेशन है आपका Bank account का गूगल पे में वो फिक्स नहीं हो पा रहा है। और मैक्सिमम ये प्रॉब्लम तब देखने के लिए मिलता है जब आप लोग का फर्स्ट टाइम इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे गूगल पे में। कुछ लोगों में तो सेकेंड टाइम में भी लिंक करने में ये इशू आता है, ठीक है। तो आप लोग दो मिनट में मात्र इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो, कोई भी बहुत बड़ी नहीं है, आप लोग बिल्कुल सही जगह पर आए हो। तो देखो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो ये प्रॉब्लम आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है ये क्यों देखने के लिए मिल रहा है। तो यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट ना होने की वजह से ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है। तो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट ना होने में आप लोगों का जो प्रॉब्लम है वो कहाँ पर आ रहा है, तो देखिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट ना होने में जो प्रॉब्लम है आप लोगों का बैंक को वेरीफाई होने में प्रॉब्लम आ रहा है। यानी कि बैंक जब आप लोग गूगल पे में बैंक को सर्च कर रहे हो वेरीफाई हो रहा है, लेकिन वेरीफाई नहीं हो पा रहा है क्योंकि जो एसएमएस जाता है बैंक में वेरीफाई करने के लिए, ठीक है, वो देखिए वेरीफाई नहीं कर पा रहा है, यानी कि बैंक में नहीं पहुंच पा रहा है एसएमएस, जिसकी वजह से यहाँ पर could not added लिख करके चला आ रहा है, ठीक है। तो आप लोग कैसे फिक्स कर सकते हो, तो देखिए इससे मैंने आप लोग को बताया कि दो स्टेप में आप लोग फिक्स करोगे, ठीक है। दो स्टेप में अगर पहला स्टेप काम कर जाए तो सही है, अगर दूसरा काम, अगर पहला काम नहीं किया तो दूसरा तो हंड्रेड परसेंट श्योर है काम करेगा, ठीक है। तो देखिए पहला स्टेप ये है कि जब आप लोग मैसेज यहाँ पर चेक करोगे तो आप लोग देखिए कि सिम एक से जा रहा है कि दो से जा रहा है, एयरटेल से जा रहा है कि जियो से जा रहा है, जो Bank account में लिंक है उसी नंबर से यहाँ पर एसएमएस जाना चाहिए। नहीं तो आप लोग एक काम करो कि जो नंबर आपके Bank account में नहीं है, Bank account में लिंक नहीं है, उस नंबर को बाहर निकाल दो, यानी कि उस सिम को अपने मोबाइल से बाहर निकाल दो। इसके बाद इसके बाद क्या करो कि उस नंबर को, जो नंबर आपके Bank account में लिंक है उसे फ़ोन में ही रहने दो, ठीक है। इसके बाद Bank account को लिंक करो, आप लोग का हंड्रेड परसेंट लिंक हो जाएगा। अगर मान लीजिए वहाँ से लिंक नहीं होता है तो आप लोग फ़ोन पे इंस्टॉल करो। देखो फ़ोन पे से आप लोग को लिंक करना है, फ़ोन पे का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे फ़ोन पे में आप लोग लिंक करोगे तो आप लोग का यहाँ पर हंड्रेड परसेंट वर्क हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो सिम है, सिम को पहले निकालना ही पड़ेगा जो आप लोग के अकाउंट में लिंक नहीं है, ठीक है। केवल एक ही सिम आप लोग को अपने फ़ोन में रखना है, इसके बाद ही आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स कर पाओगे, नहीं तो यूट्यूब पर वीडियो देखते देखते परेशान हो जाओगे, ठीक है। भाई हंड्रेड परसेंट है ये ट्रिक काम करेगा और आप लोग Bank account को इजीली ऐड कर पाओगे। और अगर फ़ोन पे में लिंक कर लिए तो गूगल पे में तो जाहिर सी बात है लिंक हो ही जाएगा, फिर इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो इस वीडियो में यहीं तक, और हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।